हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Shivani art classes में। फ्रेंड्स, आज अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे गुलाम मोहम्मद शेख के विषय में, जो कि अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ख्याति प्राप्त चित्रकार तो हैं ही, साथ में गुजराती साहित्य भी उनके नाम के उल्लेख के बिना अधूरा माना जाता है। तो आज हम गुलाम मोहम्मद शेख से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारी एवं कुछ प्रश्नों को देखेंगे इस वीडियो में। जो भी फ्रेंड्स चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। गुलाम मोहम्मद शेख, इनका जन्म 16 फरवरी 1937 को सुरेंद्रनगर, गुजरात, भारत में हुआ था। बड़ौदा के कला जगत में शेख साहब के नाम से विख्यात गुलाम मोहम्मद शेख की विशेषता यह है कि वे एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ख्याति प्राप्त चित्रकार तो हैं ही, साथ में गुजराती साहित्य भी उनके नाम के उल्लेख के बिना अधूरा माना जाता है। उन्होंने चित्रकला का अध्ययन ललित कला संकाय बड़ौदा एवं royal college of art London में अध्ययन किया चित्रकला का, और अपने करियर की शुरुआत उन्होंने 1960 में की, जब वे ललित कला संकाय एमएस विश्वविद्यालय बड़ौदा में एक शिक्षक के रूप में शामिल हुए। तो चलिए डिटेल में देखते हैं उनके विषय में महत्वपूर्ण जानकारी एवं कुछ प्रश्नों को। सबसे पहले हम इनका जीवन परिचय देखेंगे। गुलाम मोहम्मद शेख का जन्म 16 फरवरी 1937 ईस्वी को सुरेंद्रनगर, गुजरात में हुआ था। यह एक चित्रकार, कवि और कला समीक्षक के रूप में जाने जाते हैं। कला शिक्षा जो लिया है इन्होंने 1955 में इन्होंने मैट्रिक किया, उसके बाद उन्नीस सौ उनसठ में ललित कला में बीए और 1961 में ललित कला संकाय महाराजा सयाजी राव ऑफ बड़ौदा से एमए किया। उन्नीस सौ छियासठ में royal college of art London से एआरसीए भी इन्होंने प्राप्त किया। 1960 में उन्होंने ललित कला संकाय एमएस विश्वविद्यालय बड़ौदा में ललित कला के प्रोफेसर के रूप में प्रवेश लिया। शेख चार दशकों से अधिक समय से भारतीय कला की दुनिया में एक प्रमुख व्यक्ति हैं। उन्होंने दुनिया भर में प्रमुख प्रदर्शनियों में भाग लिया। उनके कार्यों को निजी और सार्वजनिक संग्रह में भी प्रदर्शित किया गया, जिसमें नई दिल्ली में national gallery of modern art, London में विक्टोरिया और अल्बर्ट संग्रहालय और अमेरिका के सालेम में पीबॉडी एक्सेक्स संग्रहालय शामिल हैं।
गुलाम मोहम्मद शेख न केवल एक कलाकार के रूप में बल्कि एक शिक्षक और लेखक के रूप में भी सक्रिय रहे हैं। उनके गुजराती अति यथार्थवादी कविताओं के संग्रह 1974 में उन्हें काफ़ी आलोचनात्मक प्रशंसा दिलाई। उन्होंने एक गद्य श्रृंखला घेर जाटान भी लिखी है और क्षितिज के साथ साथ विश्व मानव और सायुज्या पत्रिकाओं के एक विशेष अंक का संपादन भी किया है। अमेरिकन चित्रकला 1964 में उनका अनुवादित कार्य है। शेख की कला अपने स्वभाव से है। हाल ही में शेख मप्पा मुंडी श्रृंखला पर काम कर रहे थे, जहां पर वह खुद को खोजने के लिए एक नए क्षितिज और आश्चर्य को भी परिभाषित करते हैं। शेख ने इन व्यक्तिगत ब्रह्मांडों को लघु मंदिरों से उत्साहित किया, जहां उन्होंने दर्शकों से अपने मुप्पा मुंडी के निर्माण की स्वतंत्रता का अभ्यास करने का आग्रह किया। वर्तमान में गुलाम मोहम्मद शेख अपनी कलाकार पत्नी नीलिमा शेख के साथ वडोदरा यानी भारत में रह रहे हैं। चलिए कुछ प्रमुख पुरस्कार देख लेते हैं जो कि गुलाम मोहम्मद शेख को मिले हैं। सबसे पहला पुरस्कार है राष्ट्रीय पुरस्कार ललित कला अकादमी नई दिल्ली के द्वारा इन्हें सम्मानित किया गया 1962 में। भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से इन्हें सम्मानित किया गया 1983 में। कालिदास सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 2002 में इन्हें मिला। भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण से इन्हें सम्मानित किया गया 2014 में। गुलाम मोहम्मद शेख के प्रमुख चित्रों को देखते हैं एक नज़र में। बियॉन्ड द रिज 1976 का चित्र है इनका। ट्री ओवर माउंटेन्स 1970 में इन्होंने बनाया था। A city is known by its states, ये 2014 का इनका बनाया हुआ चित्र है। A tree in my life 1996 में इन्होंने बनाया था। Mapping the nation and the state 2001 का चित्र है। रिक्योरिंग इमेज 1962 का चित्र है। अल्फ़ाबेट स्टोरीज सेकंड 2002 से 2003 में इस चित्र को इन्होंने बनाया था। कहत कबीर सीरीज पूरी श्रृंखला है 1999 की। अर्थ सेकंड जो कि 2011 में बनाया गया था गुलाम मोहम्मद शेख के द्वारा। जुगलबंदी ये 1999 का इनका प्रमुख चित्र है। तो ये इनके कुछ प्रमुख चित्र थे। अब इनसे जुड़े सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं।
सबसे पहला प्रश्न एग्जाम में बनता है कि गुलाम मोहम्मद शेख का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 16 फरवरी 1937 को सुरेंद्रनगर, गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलाम मोहम्मद शेख किस रूप में प्रसिद्ध हैं? अंतर्राष्ट्रीय चित्रकार, लेखक एवं कला समालोचक के रूप में इन्हें प्रसिद्धि प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलाम मोहम्मद शेख ने कला का अध्ययन कहाँ से किया? प्रारंभ में ललित कला संकाय बड़ोदरा, तत्पश्चात royal college of art London से इन्होंने कला का अध्ययन प्राप्त किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलाम मोहम्मद शेख ने 1960 ईस्वी में अपने करियर की शुरुआत किस रूप में की? ललित कला संकाय एमएस विश्वविद्यालय बड़ोदरा में कला शिक्षक के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 1960 ईस्वी में गुलाम शेख के चित्रों की प्रथम एकल प्रदर्शनी कहाँ आयोजित की गई? Jehangir art gallery, Mumbai. Next है, उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी एवं 2002 ईस्वी में मोहम्मद शेख किस कला संस्थान में विजिटिंग आर्टिस्ट रहे? शिकागो कला संस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कलाकार जो शिक्षक, लेखक एवं कवि भी हैं? Gulam Mohammad Sheikh. Next question, हाल ही में कौन से कलाकार मैप्पा मुंडी यानी दुनिया का मध्य यूरोपीय नक्शा श्रृंखला पर कार्य कर रहे हैं? Ghulam Mohammad Sheikh. Next question, किस कलाकार की साहित्यिक परंपरा खासकर सूफी मत यानी सूफीवाद की उनकी गहरी समझ उन्हें अपनी रचनाओं में दृश्यात्मक या चित्रात्मक दोहों शेरों की सृष्टि में सक्षम बनाती है? गुलाम मोहम्मद शेख। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुलाम मोहम्मद शेख अपनी कलाकार पत्नी नीलिमा शेख के साथ कहाँ रहते हैं? बड़ोदरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेख को ललित कला अकादमी नई दिल्ली का राष्ट्रीय पुरस्कार कब मिला? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुलाम मोहम्मद शेख को भारत सरकार द्वारा पद्मश्री पुरस्कार कब प्रदान किया गया? उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुलाम मोहम्मद शेख को मध्य प्रदेश सरकार का कालिदास सम्मान कब दिया गया? सन 2002 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुलाम मोहम्मद शेख की कला के क्षेत्र में पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया? 2014 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में स्थापित ग्रुप 1890 के संस्थापक सदस्य थे, कौन थे? Ghulam Mohammad Sheikh. Next question, शेख द्वारा लिखित 1974 ईस्वी में गुजराती कविताओं का संग्रह है अथवा, इनकी एक कविताओं का संग्रह है, गुजराती कविताओं का संग्रह इन्होंने बनाया है अथवा 1974 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस कलाकार ने घर जतन शीर्षक से गद्य श्रृंखला लिखी है? गुलाम मोहम्मद शेख। नेक्स्ट क्वेश्चन, कला पत्रिका वृश्चिक उन्नीस सौ उनहत्तर से तिहत्तर ईस्वी तक का संपादन किसने किया था? गुलाम मोहम्मद शेख ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुलाम मोहम्मद शेख के चित्रों में दिखाई देता है स्वप्न, फंतासी और यथार्थ का मिश्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रख्यात चित्र बोलती सड़क स्पीकिंग स्ट्रीट तथा शहर बिकाऊ है। यह चित्र उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी से आरंभ होकर उन्नीस सौ चौरासी में पूर्ण हुआ था। तो ये किसका है? ये गुलाम मोहम्मद शेख का है। स्पीकिंग स्ट्रीट तथा शहर बिकाऊ है, ये दोनों चित्र गुलाम मोहम्मद शेख ने बनाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुलाम मोहम्मद शेख का प्रसिद्ध चित्र शहर बिकाऊ है के केंद्र में किस फिल्म को प्रदर्शित होता दिखाया गया है? सिलसिला। और ये कहाँ पर सुरक्षित है? विक्टोरिया एंड अल्बर्ट संग्रहालय लंदन में सुरक्षित है। तो इस तरह से दो प्रश्न तैयार होते हैं कि गुलाम मोहम्मद शेख का प्रसिद्ध चित्र शहर बिकाऊ है के केंद्र में किस फिल्म को प्रदर्शित होता दिखाया गया है? सिलसिला। एक क्वेश्चन और बनता है कि सिलसिला चित्र, सॉरी, शहर बिकाऊ है चित्र गुलाम मोहम्मद शेख का बनाया हुआ किस संग्रहालय में सुरक्षित है? विक्टोरिया एंड अल्बर्ट संग्रहालय लंदन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेख ने अपने किस चित्र को गुजरात के दंगों से प्रेरित होकर बनाया था? शहर बिकाऊ है। तो फ्रेंड्स चलिए गुलाम मोहम्मद शेख के बनाए हुए कुछ प्रमुख चित्रों को इमेज के माध्यम से देखते हैं। सबसे पहला ये चित्र जो आपके सामने है गुलाम मोहम्मद शेख ने बनाया है, अर्थ सेकंड 2011 का इनका ये बनाया हुआ चित्र है। नेक्स्ट है यह इमेज जो आपके सामने है स्मृति और संगीत के बीच, यह गुलाम मोहम्मद शेख का बनाया हुआ चित्र है। उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच में उन्होंने बनाया था। नेक्स्ट है हरिदास के लिए मरणोपरांत, यह भी चित्र गुलाम मोहम्मद शेख ने बनाया था उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे तक। नेक्स्ट है स्पीकिंग ट्री, ये इमेज आप देख सकते हैं उन्नीस सौ छियानवे का गुलाम मोहम्मद शेख के द्वारा बनाया हुआ चित्र है।
नेक्स्ट है, नेक्स्ट ये जो इमेज है ऊपर वाले और नीचे वाले, the those above and those below, ये 2008 का चित्र है, तो इसका इमेज भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है, ये भी चित्र गुलाम मोहम्मद शेख ने बनाया था, प्रीडेटर सेकंड 2002 में। नेक्स्ट है, ये शेख के द्वारा बनाया गया जुगलबंदी चित्र है जो कि 1999 में उन्होंने बनाया था। नेक्स्ट है, ये जो इमेज आप देख रहे हैं सूर सागर 1987 का चित्र है, शेख के द्वारा बनाया गया। नेक्स्ट है, शेख के द्वारा बनाया गया ये चित्र भी आप देख सकते हैं, mapping the nation and the state 2001 का चित्र है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आज का ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, हेल्पफुल लगा है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ जो भी आर्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनको भी हेल्प मिल सकेगी। tgt pgt के साथ साथ ये सभी आर्ट एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और यूपी tgt pgt के साथ साथ यूके lt art exam के लिए भी ये इम्पॉर्टेंट है, तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आर्ट की प्रिपरेशन के लिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाले लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सके। आप सभी मित्रों का धन्यवाद करना चाहती हूँ, आपके सहयोग से आज Shivani art classes channel monetize हो चुका है। तो इसी तरह से अपना साथ बनाए रखिए और अपने आर्ट के प्रिपरेशन को बेहतर करने के लिए आप जुड़े रहिए Shivani art classes से। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.